अध्यात्म क्या है? जी हाँ, पर्वाधिराज महापर्व पर्युषण की सम्यक आराधना के चौथे दिन हमने उपासिका वीरबाला छाजेड़ व उपासिका साधना कोठारी से खास चर्चा की। दरअसल श्री जैन श्वेतांबर तेरापंथ समाज durg को पर्युषण पर्वाधना के लिए सानिध्य प्राप्त हुआ है। हमने उपासिकों से चर्चा की, आइए देखते हैं बातचीत के खास अंश। नमस्कार दर्शकों, ग्रैंड ACN news में आप सभी का स्वागत है। आज एक विशेष कार्यक्रम में, अध्यात्म से जुड़े इस कार्यक्रम में हम बता दें आपको कि पर्युषण पर्वाधना, जी हाँ, जैन समाज द्वारा मनाए जाने वाले पर्युषण पर्व को लेकर हम जो उपासिका यहाँ पर आई हुई हैं वीर बाला छाजेड़, जो कि उज्जैन से हैं, उनके प्रवचन को हमने काफ़ी लोगों को आत्मसात करते हुए देखा, सुना और इनके प्रवचन से प्रभावित होकर हमसे लोगों ने पूछा भी कि हम इनसे एक छोटा सा साक्षात्कार करवाएं, हम इनसे रूबरू यानी हमसे आप आमने सामने हो जाएं। तो हमने इनके कीमती वक्त से कुछ वक्त इनका मांगा और उन्होंने बहुत ही अच्छे से हमें सहमति देते हुए अपना कीमती वक्त हमें दिया। हमारे साथ साधना कोठारी इंदौर से हैं, उपासिका हैं, ये भी प्रवचन में अपनी भागीदारी बराबर दे रही हैं। पर्युषण पर्व में यहाँ पर जो प्रवचन चल रहा है उनमें इनका भी काफ़ी योगदान है वीरबाला छाजेड़ मैडम के साथ में। तो हम सबसे पहले इनका स्वागत करते हैं। मैडम, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
पर्युषण पर्व में क्षमा याचना का एक चलन है और उससे क्या समझते हैं क्षमा याचना से?
सर्वप्रथम मैं गणाधिपति आचार्य श्री महाप्रज्ञ जी महाश्रमण जी को वंदन करती हूँ, नमन करती हूँ और उन्हीं के द्वारा द्वारा चलाई हुई ये उपासक श्रेणी है। इस उपासक श्रेणी से देश भर में करीब 250 से ज़्यादा मेंबर्स अलग-अलग क्षेत्रों में कार्य कर रहे हैं। उसमें हमें durg का मौका मिला है। और बात आती है पर्युषण की। पर्युषण पर्व लौकिक और लोकोत्तर दो प्रकार के पर्व होते हैं। इसमें लोकोत्तर पर्व माना जाता है पर्युषण। पर्युषण अर्थात आत्मा के पास जाने का पर्व। और बात आती है क्षमा याचना की, खमत खामना की। हमारे यहाँ खमत कामना का बड़ा महत्व है। जो हमारे द्वारा किसी से भी कोई गलती हो जाती है उसके लिए क्षमा मांगना सबसे बड़ा पर्व माना जाता है। और संवत्सरी के उपलक्ष्य में सभी से हमारा जो प्रतिक्रमण होता है उसमें सभी से क्षमत खमत कामना की जाती है।
मैं मेरा सवाल वीरबाला छाजेड़ मैडम से, जैन समाज जो है, जैन वो इतना महंगा क्यों होता है?
जी। जी। अच्छा, महंगा इन द सेंस कि खर्चा करने में और दिखावा करने में, ऐसा कहना चाह रहे हैं।
मतलब इनके हाँ खर्चा करने में हम्म, दिखावा भी देखा गया है। और कई बार जैसे हम मंदिर का शिलान्यास होता है या कुछ, उसमें बोली लगती है, अक्सर देखा गया है, तो बड़ी बोली लगती है।
हम्म, हम्म।
मैंने कई प्रोग्राम ऐसे किए हैं, तो इसके आप बताएं थोड़ा।
जी। एक्चुअली जैन में श्वेतांबर और दिगंबर दो परंपराएं हैं और श्वेतांबर में भी तीन परंपराएं हैं, स्थानक, मंदिर और तेरापंथ। तो हम लोग तेरापंथ आचार्य महाश्रमण जी के अनुयायी हैं और हमारे यहाँ बहुत सिंपल भाव पूजा, द्रव्य पूजा के बजाय हम लोग भाव पूजा करते हैं कि भावनाओं से ही शुद्ध पवित्रता अपने अंदर आत्मसात करने की कोशिश करते हैं। पर हाँ, कुछ सेक्ट्स में दिखावा ये जो हो रहा है, हम लोग सोचते हैं काश मंदिर की जगह स्कूल बन जाते, हॉस्पिटल बन जाते, मानव सेवा के लिए इनकी ज़्यादा ज़रूरत है। तो हम लोग भी महसूस करते हैं कि समाज में बदलाव की ज़रूरत है और हम अपने पैसे का सदुपयोग मानव सेवा में, मानव कल्याण के लिए करें।
आप जैसे chattisgarh की बेटी हैं, इंदौर उज्जैन की हैं, chattisgarh आने पर आपको कैसा लगा?
जी।
प्रवचन आपके हैं, आप उपासिका हैं, कितना लोगों में अवेयरनेस है, आपका प्रवचन सुनने आते हैं, क्या-क्या उनमें जागृत होता है?
एक्चुअली मैं chattisgarh की बेटी हूँ, durg ही मेरा जन्म स्थल है और रायपुर में अभी मेरे सब पेरेंट्स ब्रदर रहते हैं और उज्जैन मेरा ससुराल है। तो मैं ये महसूस कर रही हूँ durg में अच्छा उत्साह है लोगों में और मैं देख रही हूँ काफ़ी संख्या में पुरुष और महिलाएँ यहाँ पर आते हैं और उनको लगता है धर्म को एक अपडेट करके उनको सुनाया जाए। तो मैं थोड़ा साइंटिफिकली या लॉजिकली धर्म को समझाने की कोशिश करती हूँ और यूथ को जोड़ने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि सबसे ज़्यादा ज़रूरत हमारे युवकों युवतियों को है धर्म की। तो धर्म के नाम से नहीं, लेकिन हाँ, पर्सनालिटी डेवलपमेंट है या आत्मा का स्वरूप कैसा है, कैसे हम अंदर से कनेक्ट होके बाहर की समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। तो जब तक हम व्यवहार की समस्याओं को नहीं समझेंगे और सॉल्यूशन नहीं देंगे, तब तक उनका धर्म से कनेक्ट होना थोड़ा मुश्किल होगा। इसलिए ज़रूरी है कि उनको उनके हिसाब से ही धर्म को परोसा जाए। और अध्यात्म सबसे ऊपर है। धर्म एक क्रिया है, हम परंपरागत क्रियाओं को धार्मिक क्रियाएं मानते हैं, लेकिन अध्यात्म तो सबके लिए है, जो किसी भी संप्रदाय या किसी भी कास्ट से हो। अध्यात्म का अर्थ है आत्मसात, आत्मा के अंदर भीतर झांकना, उससे कनेक्ट होना। तो ये चीज़ तो हमें अपने अल्टीमेट गोल की तरफ ले जाती है और शांति और पीस ऑफ माइंड इससे हमें प्राप्त होता है। तो मैं देख रही हूँ लोगों में काफ़ी उत्साह है और धीरे-धीरे संख्या भी बढ़ती जा रही है। अभी हमारा चौथा दिन है यहाँ पर, चार दिन और हम यहाँ रहने वाले हैं। तो धीरे-धीरे जैसे-जैसे लोगों को लग रहा है कि इंटरेस्टिंग हो रहा है, कुछ चल रहा है यहाँ पर अच्छा, तो बढ़ भी रहे हैं, लोग आ रहे हैं बराबर। जी।
महिलाओं की स्थिति वर्तमान में देखें तो धर्म का पालन करने में कहीं ना कहीं एक चूक रह जाती है, क्योंकि हाउसवाइफ होंगी वो अच्छा पालन कर पाती हैं, जो वर्किंग वुमेन है उनमें थोड़ा सा इसका वो देखा जाता है।
हम्म। हाँ, देखा जा रहा है। अच्छा, क्योंकि एक्चुअली महिलाएँ अब सब क्षेत्रों में आगे बढ़ रही हैं, वो कहीं भी पीछे नहीं है, वो एम्पावर हो गई हैं। तो वो घर का भी, हाउसवाइफ का काम भी देखना है, बाहर का उनकी ड्यूटी भी करना है उनको, तो एक स्ट्रेस उनकी लाइफ में आ गया है, क्योंकि दोनों चीज़ें मैनेज करना, बच्चों को भी, पेरेंट्स को भी, जॉब को भी और अपने हाउस को भी मैनेज करना है। इसलिए थोड़ा सा और ज़्यादा ज़रूरी है उनके लिए कि वर्क लाइफ बैलेंस हो उनकी लाइफ में। वर्क लाइफ बैलेंस के बिना वो दोनों जगह स्ट्रेस कहीं भी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगी। इसलिए ज़रूरी है कि वो बैलेंस करें और बैलेंस करने के लिए ज़रूरी है कि हम किस चीज़ को कब प्रायोरिटी दें, है ना, कब उसको प्राथमिकता दें। आज ये काम ज़रूरी है तो पहले वो कर लिया, क्योंकि चौबीस ही घंटे होते हैं हर इंसान के पास और वो उतना ही कर पाता है जितना स्टेमिना है उसका।
तो धर्म उसमें बहुत सहायक होगा क्योंकि हमको शांति से रहना सिखाता है, है ना। हाँ, सब आत्माएँ समान हैं और सबके प्रति अगर हमारा व्यवहार अच्छा करना हो तो ये जानना ज़रूरी है कि भाई सब आत्माएँ ही नहीं, पूरा प्राणी मात्र, चाहे वनस्पति हो या पशु हो या मानव हो, हर किसी के प्रति या किसी भी कास्ट का हो, हमारे मन में रिस्पेक्ट होना चाहिए और वो रिस्पेक्ट के बिना अच्छा व्यवहार हम कर नहीं सकते किसी के लिए। तो ये मानना ज़रूरी कि सब समान है।
साधना बहन से मेरा सवाल है, जैन धर्म जो है उसकी साधना इतनी कठोर क्यों है?
भगवान महावीर ने करीब साढ़े बारह साल तपस्या की और ये कठोर तप इसलिए किया जाता है कि जो हमारे कर्म का बंधन हुआ है उस कर्मों की निर्जरा करना, निर्जरा करके ही जीव मोक्ष की तरफ प्रस्थान कर सकता है। कठोर नहीं बोलेंगे, हमारे कर्मों की निर्जरा का तरीका यह है और महावीर का बताया हुआ रास्ता है, तो उसे तो फॉलो करना है हमें।
बहुत अच्छा जवाब दिया। वीरबाला मैम, आपसे सवाल है कि अभी वर्तमान में जो सोशल मीडिया में बच्चे उलझ कर अक्सर प्रवचन मिस कर जाते हैं या जहाँ पर अध्यात्म की कुछ बातें सुनने मिले उसे मिस कर जाते हैं, उनके लिए क्या कहेंगे?
एक्चुअली मेरे को तो लगता है कि यंग जनरेशन को बहुत ज़्यादा अध्यात्म से जुड़ने की ज़रूरत है, पर ज़रूरी है कि उनको प्रॉपर वे में अध्यात्म का अर्थ समझाया जाए, मीनिंग समझा जाए कि धर्म का मतलब है संवेदनशील होना, दयावान होना, करुणा होना, अहिंसात्मक होना, है ना, हिंसा से दूर रहना। ये सब जो है हमारे विचारों में है, थॉट में है। विचार बदलना ज़रूरी है, विश-, विचारों में विशुद्धि ज़रूरी है। क्रिया पे वो ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन वाकई में देखा जाए तो उनके अंदर भी बहुत संवेदना है, करुणा है। और आज देखेंगे पर्यावरण के प्रति, पशुओं के प्रति भी उनके मन में बहुत करुणा है। हम उनको कह देते हैं कि वो धार्मिक नहीं है, पर एक एंगल से देखें तो उनके अंदर भी वो सब चीज़ें हमसे ज़्यादा हैं कि वो क्योंकि अपडेट हैं समय के साथ, है ना, वो बंधे हुए नहीं है किसी चीज़ के साथ में। तो वो वैसे ही काफ़ी अच्छा है सब कुछ उनमें, बस थोड़ा सा एक भावात्मक मूल्यात्मक विकास अगर उनका हो जाए तो और सर्वांगीण और अच्छा जीवन वो जी सकते हैं।
जैन समाज में पशु हत्या, किसी भी तरह का कोई पाप बहुत ही उसको वो दी जाती है, किसी बचाया जाता है, लेकिन अक्सर अभी गौ हत्या को लेकर भी काफ़ी वो उठते हैं और बवाल भी देखा गया है और कई जगह जो गौ है उनकी हालत भी ठीक नहीं है, रोड पर उनकी हालत स्थिति ऐसी है कि वो दम तोड़ रही हैं।
हम्म।
ऐसे में जो गौ पालक हैं उनके लिए क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि अक्सर जो जैसे चिराग जो जलाता है वही बुझाता है, एक कथा है।
हम्म। एक्चुअली गाय का पालन बहुत सारे हमारे यहाँ गौशालाएँ हैं जहाँ गायों को जो बेकार हो गई हैं, दूध नहीं देती हैं, उनका पालन पोषण किया जाता है, क्योंकि दया और करुणा भी धर्म का एक हिस्सा है और ये लौकिक धर्म है, है ना। लोक में हम बहुत सारी चीज़ें करते हैं तो ये लोक का धर्म है, आत्मा का धर्म है अध्यात्म। तो जो चीज़ें ज़रूरी हैं हमारे लोक में करना, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम उनकी सुरक्षा करें और हिंसा से उनको बचाएं, क्योंकि कोई उपयोगी न रहे तो उसका जीवन ले लिया जाए, ये तो कोई उचित नहीं लगता हमें। तो ज़रूरी है कि ये सब चीज़ें बंद होना चाहिए, इतना हिंसा जो हो रही है।
आपके प्रवचन में काफ़ी लॉजिकली आप प्रवचन करती हैं। आने वाले समय में जो है जैसे जिसी एग्जाम्पल के तौर पर बच्चों को अगर कहानी बताकर अगर कुछ पाठ पढ़ाया जाए तो वो ज़्यादा उसको आत्मसात करते हैं।
हम्म,
तो आपने आध्यात्म को लॉजिकली जो प्रवचन के रूप में लिया है, क्या लगता है इसमें और लोगों को इच्छाएं बढ़ेगी सुनने में?
जी हाँ, बहुत इससे संख्या बढ़ रही है, क्योंकि बच्चों को लॉजिकली साइंटिफिकली उनका फ़ायदा समझा जाए कि जैसे हम मेडिटेशन भी करवाते हैं सुबह, तो मेडिटेशन से कैसे हमारी ग्लैंड्स के सिक्रीशंस बदलते हैं और पॉजिटिव सिक्रीशन से हमारी रोग बीमारियां भी ठीक हो जाती हैं और निगेटिव सिक्रीशन से रोग और बीमारियां शरीर में होती हैं। तो कैसे उन ग्लैंड्स के जो सिक्रीशन को कंट्रोल किया जाए, ये भी हम शारीरिक संरचना के आधार पर ध्यान भी होता है, फिर प्रवचन होता है, दोपहर में तत्व ज्ञान होता है कि जीव और अजीव क्या है, क्योंकि हिंसा से बचना हमारा मुख्य उद्देश्य है। तो हमें पता चलेगा ये जीव है, ये अजीव है, ये धर्म है, ये अधर्म है, तो हम बहुत अच्छे से क्रिया को तब कर पाएंगे जब हम ज्ञान में होंगे। तो इसलिए ज्ञान के विकास के लिए हमारा प्रयत्न रहता है और चरित्र का तो विकास होना ही होना है। उसके बाद में शाम को भी आठ से नौ जो प्रवचन होते हैं उसमें हम करंट टॉपिक्स को लेते हैं, जैसे व्यक्तित्व विकास है या क्रोध को कैसे मैनेज करें, इस तरह के टॉपिक भी हम लोग लेते हैं ताकि आज की समस्याओं का समाधान हम धर्म में दे सकें। धर्म के द्वारा समाधान मिलेगा, अगर कुछ फ़ायदा मिलेगा तो यूथ जनरेशन, ओल्ड जनरेशन सारे ही लोग जुड़ेंगे और जुड़ रहे हैं।
मैं लगातार आपका चार दिन से प्रवचन आ नहीं रही हूँ, लेकिन मुझे पूरा मिल रहा है। कल वाणी को लेकर के आपने प्रवचन में एक बखान किया था, मधुर वाणी अगर हो तो काम बन सकते हैं।
जी तो वाणी का संयम बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कई बार कुछ भी बात नहीं होती, वाणी के असंयम के कारण ही लड़ाइयाँ हो जाती हैं। और उसको मिटाने का भी एक सिंपल तरीका है सॉरी। जो हमारा क्षमा याचना पर्व आ रहा है, अगर हम ईगो नहीं रखें, अहंकार नहीं रखें, अरे उसने सॉरी नहीं बोला तो मैं क्यों बोलूँ, मैं बोल दूँ मैं हल्की हो जाऊँ, मुझे आने वाले समय में हिसाब किताब कंटिन्यू नहीं करना है। इसलिए हमारे यहाँ क्षमा याचना का बहुत महत्व है। और वाणी से अगर आप शब्द का इतना प्रभाव है, आपने किसी को बेवकूफ़ कह दिया, वो तो तुरंत आपसे दुश्मनी क्रिएट कर लेगा कि अरे मुझे कैसे कह दिया। मजाक में, हंसी में या गुस्से में कैसे भी शब्द आप यूज़ करते हैं, उस शब्दों का बहुत प्रभाव होता है। और सारे संबंध और रिश्ते वाणी के कारण ही मधुर बनते हैं और वाणी के कारण ही खराब होते हैं। इसलिए वाणी संयम जितना अधिक हो सके, और क्या बोलें, कैसे बोलें, कितना बोलें, कब बोलें, क्यों बोलें, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं। वैसे साधना जी ने बहुत अच्छा समझाया था वाणी संयम के बारे में, आज ये दिवस था। जी।
साधना मैडम से पूछना है कि आज चार दिन और बचे हैं भी, और वाणी के साथ साथ और किन टॉपिक को इसमें शामिल किया जाएगा प्रवचन में?
इसमें अणुव्रत दिवस के नाम से जाना गया जाएगा।
जप दिवस, ध्यान दिवस के रूप में कार्यक्रम होंगे और लास्ट हमारा होता है संवत्सरी महापर्व, उसके रूप में मनाया जाएगा।
अंत में ग्रैंड ACN के दर्शकों से कुछ कहना चाहेंगे?
जी, मैं ये कहना चाहती हूँ, एक्चुअली जीवन में विकास करना बहुत ज़रूरी है, पर मैं चार लाइन कहूँगी आज के संदर्भ में। जो मैं पेपर अखबार उठा के पढ़ती हूँ तो मेरा दिल दहल जाता है, पीड़ा होती है बहुत, क्योंकि शुरुआत में ही बड़े-बड़े हेडलाइंस में होता है, यहाँ सुसाइड हुआ, यहाँ बलात्कार हुआ, यहाँ भ्रष्टाचार हुआ। तो मुझे लगता है पेपर उठा के रख दूँ, मैं ना पढ़ूँ तो बेटर है, क्योंकि मैं अध्यात्म का एक कॉलम पढ़ के फिर रख देती हूँ उसको। और मेरे मन में इतनी पीड़ा होती, काश वो बच्चे मुझे मिल जाएँ जो सुसाइड अटैम्प्ट कर रहे हैं, काश मैं इनको समझा सकूँ कि जीवन का गोल क्या है, क्योंकि जब जीवन का अल्टीमेट गोल पता चलेगा तो इंसान नेचुरली बदलेगा। तो क्राइम को रोकने का एकमात्र तरीका है अध्यात्म, कि मेरा अल्टीमेट गोल है आत्मा, और आत्मा को मुझे प्योर रखना है। किसी से दुश्मनी लेना, अरे एक ज़मीन इंच भी तो कोई नहीं ले जा सकता ना ऊपर, ले जा सकता है क्या? कोई नहीं ले जा सकता, जिसके लिए हम दिन रात पूरा मनुष्य जीवन दुर्लभ जो मिला है उसको गंवा देते हैं, लड़ाई झगड़े दौड़ में, रेस में दौड़ रहे हैं। ये शिक्षा भी हमें रेस में दौड़ा रही है, अव्वल आना है, अव्वल आना है। हर बच्चा तो अव्वल नहीं आता है ना, लेकिन हर बच्चा काबिल है, हर बच्चे में पावर है, हर बच्चे में वो सेम आत्मा है जो सब में है। तो उसमें जो क्वालिटी है, पोटेंशियल है, उसको पहचाने। बच्चों को फोर्स नहीं करें कि तुम्हें डॉक्टर ही बनना है, इंजीनियर बनना है। उसको कहा जाता है कि तुम कुछ नहीं हो अगर तुम ये ये नहीं बन पाए तो। नहीं, तुम बहुत कुछ हो, हमारे लिए बहुत मायने रखते हो तुम, तुम्हारा जीवन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसको लगना चाहिए कि मैं इंपॉर्टेंट हूँ, मेरा ये सब जो उपलब्धियाँ हैं वो नहीं। तो वो ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चों में ये मैसेज जाए कि वो खुद इतने इंपॉर्टेंट है और वो केंद्र में है, बाकी सब चीज़ें परिधि में मिले ठीक ना मिले ठीक, कोशिश करना हमारा काम है। और क्राइम को यदि रोकना चाहते हैं तो अध्यात्म का विकास मस्ट है। अगर अध्यात्म का विकास नहीं हुआ तो पता नहीं हमारा परिवार, समाज और राष्ट्र किस, किस दिशा में जाएगा। क्योंकि अभी बहुत अच्छा चल रहा है एक माहौल, गुरु बनने की, आध्यात्मिक गुरु बनने की दिशा में भारत है और ज़रूर बनेगा, ऐसा मेरा विश्वास है। क्योंकि यहाँ पे हम सब एक अध्यात्म, बचपन से हमारे खून में अध्यात्म भरा हुआ है, चाहे वो किसी भी रूप में है। तो आत्म तत्व को मानने वाले हैं, पुनर्जन्म को मानने वाले हैं, तो प्रेम, करुणा, दया, संवेदना, ये सब हमारे अंदर विकसित करना बहुत ज़रूरी है। उसके बिना हिंसा का जो ये वातावरण बना हुआ है वो रुक नहीं सकता। इसलिए चार पंक्तियाँ कहना चाहूँगी। आदमी की शक्ल से अब डर रहा है आदमी, आदमी को लूट कर घर भर रहा है आदमी, आदमी ही मारता है मर रहा है आदमी, समझ कुछ आता नहीं क्या कर रहा है आदमी।
पता नहीं विज्ञान का कैसा तूफान आया है कि आदमी आदमी से घबराया है। हंसी आती है मुझे, क्या करेगा वो चांद पर जाकर, जो धरती पर रहना भी नहीं सीख पाया है। तो हम सबको प्रेम से, आत्मीयता से, अहिंसा युक्त जीवन जीना है, तभी हम लोग खुद भी शांत रहेंगे, खुद भी आनंद में रहेंगे और दूसरों को भी आनंद से जीने देंगे। स्पेस देना चाहिए। तो मेरी एक बुक भी है आध्यात्मिक मानवतावाद, कि अध्यात्म से मानवता अपने आप आ जाती है, फिर उसके लिए प्रेशराइज करने की ज़रूरत नहीं है। कानून तो आपको प्रेशराइज करता है, लेकिन अध्यात्म हृदय से आपको बदल देता है। तो वो हृदय के बदलाव की ज़रूरत है, कानून के पालन से भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मुझे लगता है अध्यात्म से हृदय परिवर्तन, और ये हमारे समाज को, हमारे राष्ट्र को एक नई दिशा प्रदान कर सकता है।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बुलाया, चर्चा का अवसर दिया। मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ और
साधना मैडम, आपका भी धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, आप यहाँ आई और पर्युषण के बारे में जाना, हमारे गुरु के बारे में जाना, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आज विशेष चर्चा हम उपासिका वीरबाला छाजेड़ से करवाते हैं। सबसे पहले हम उनका स्वागत करते हैं। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे grand ACN news में।
thank thank you so much.
मैं आज, आज के इस युग में जब सोशल मीडिया और सारा कुछ बच्चों पे हावी है, ऐसे में जो आध्यात्म है वो क्या असर अपनी जीवन शैली में उतारता है और बच्चे इससे कितना लाभान्वित हो सकते हैं, जैसा कि आपके प्रवचनों में आप बताती भी हैं।
जी। आ, मैं ये कहना चाहूँगी, एक्चुअली अध्यात्म की कमी हमारे जीवन में सर्वांगीण विकास नहीं हो पाता, क्योंकि आज हम देख रहे हैं बौद्धिक विकास हो रहा है, शारीरिक विकास हो रहा है, लेकिन भावनात्मक और मूल्यात्मक विकास का ह्रास हो रहा है। और जब तक सर्वांगीण विकास नहीं होगा, हम एक स्वस्थ समाज, स्वस्थ परिवार और स्वस्थ राष्ट्र का निर्माण नहीं कर सकते। और मुझे ऐसा लगता है कि परिवार, समाज और राष्ट्र के अलावा पूरे विश्व को इस चीज़ की आवश्यकता है। भारत अध्यात्म गुरु रहा है, आज भी है और कल भी रहने वाला है, क्योंकि अध्यात्म ही उसके पास वो अमूल्य खजाना है जिससे विश्व की समस्याओं का निदान किया जा सकता है। आज हम देख रहे हैं बढ़ता हुआ आतंकवाद, भ्रष्टाचार या सुसाइड, निराश हो रहे हैं, छोटी-छोटी चीज़ों में चुनौतियों को हम स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं, एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं और जीवन को ख़त्म कर लें। इतना कीमती मनुष्य जन्म, दुर्लभ मनुष्य जन्म को हम उसकी वैल्यू नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि पहले जो गुरुकुल शिक्षा होती थी हमारी, तो उसमें श्रम करना, चाहे राजकुमार भी हो तो उसको उसी एजुकेशन लाइन में गुरुकुल में शिक्षा दी जाती थी और वो एक सर्वांगीण व्यक्ति बन के पर्सनालिटी अपनी व्यक्तित्व को विकास करके निकलता था। लेकिन आज जो कमी रह गई है शिक्षा जगत में, मुझे लगता है शिक्षा में समावेश करने की ज़रूरत है भावनात्मक और मूल्यात्मक विकास, और ये अध्यात्म के द्वारा किया जा सकता है।
पर्युषण पर्व से क्या तात्पर्य है?
जी, पर्युषण का अर्थ है कि हम आत्मा की उपासना करने के लिए यहाँ पर एकत्रित होते हैं और ये हमारा जैनियों का मूल त्यौहार है कहना चाहिए, क्योंकि जब हम आत्मा से कनेक्ट होते हैं, आत्मा के निकट होते हैं, तो हमारे लिए मूल्यवान क्या होता है? मैं और मेरी आत्मा। और हम अल्टीमेट गोल जो हमारा है जीवन का, मोक्ष प्राप्त करना, शाश्वत सुख प्राप्त करना। तो जो टाइम बीइंग गोल में हम भटक रहे हैं और मूल चीज़ों को हमने छोड़ दिया है, तो ये पर्व जो है वो आत्माराधना का पर्व है। आत्मा की आराधना, मैं कौन हूँ, कहाँ से आया हूँ, कहाँ मुझे जाना है, ये सब चीज़ें हम यहाँ पर प्रीच में अपने वक्तव्य में देते हैं। क्योंकि व्यक्ति अल्टीमेट गोल को पहचानेगा तो गौण चीज़ों को तो वैसे ही वो गौण रखेगा। अभी क्या हो गया, मनुष्य हो गया एक परिधि में और बाकी चीज़ें हो गई है केंद्र में। उसकी वजह से सारी परेशानियां हम देख रहे हैं समाज और परिवार में, राष्ट्र में हैं।
वीरबाला बहन, मैं आपसे जानना चाहती हूँ, आप इतनी अच्छी उपासिका हैं, प्रवचन इतना अच्छा करती हैं, आपकी वाणी भी इतनी मधुर है, आपने बताया कि वाणी से ही सब कुछ जीता जा सकता है। आपके पास डिग्रियाँ क्या-क्या है? क्योंकि आप एक बस आप अपनी डिग्री कौन सी बताएं।
एक्चुअली आपने पूछा और मुझे बचपन से ही पढ़ने के लिए मैं समझ लो क्रेज़ी थी कि मुझे अपना विकास, ज्ञान का विकास करना है। तो यहाँ पर रायपुर में तो मैंने एम एच एस सी किया था, मैनेजमेंट, होम मैनेजमेंट में, और उज्जैन जाने का पश्चात आफ्टर मैरिज मैंने एम ए किया दर्शन में। उसके बाद मैंने पी एच डी की दर्शन में, आध्यात्मिक महानवतावाद विषय पर मेरा थीसिस है जो पब्लिश हुआ है। आ, करीब तीन किताबें मेरी पब्लिश हुई है, अस्तित्ववाद और समाज दर्शन और पाश्चात्य दर्शन। और उसके बाद मैंने कॉलेज में जॉब किया, विक्रम यूनिवर्सिटी में भी फ़िलासफ़ी पढ़ाया वहाँ पर मैंने करीब पंद्रह साल। और अभी वर्तमान में मैं जैन स्कॉलर्स को पढ़ा रही हूँ भारतीय दर्शन, और वहाँ जो जैन विद्वान तैयार होते हैं, मैंने भी जैन स्कॉलर का कोर्स चार साल किया। उसके पहले नौ साल जैन विद्या को, जैन फ़िलासफ़ी को मैंने समझा, और ये उपासिका की भी हमारी ट्रेनिंग होती है, वो ट्रेनिंग भी की। और उसके बाद अब हमको कई वर्षों से अनेक क्षेत्रों पर अध्यात्म के प्रचार प्रसार के लिए हमारे गुरु द्वारा भेजा जाता है। और अभी मैं यूनिवर्सिटी की ऑनलाइन सर्टिफिकेट क्लासेस ले रही हूँ, जैनिज्म स्पेशलाइजेशन है मेरा जैन फिलोसफी पे। तो ये तीन महीने का जो कोर्स है, वीक में दो लेक्चर्स, और इसमें हम लोग उनको ऑनलाइन ही सारा एग्ज़ाम लेते हैं। तो ये बहुत सुविधाजनक हमने कर दिया है स्टूडेंट्स के लिए। तो उसके लिए मुझे बहुत अच्छा लगता है कि धीरे धीरे मैं अभी भी स्टूडेंट हूँ, वैसे मैं और आगे बढ़ना चाहती हूँ।
आप स्टूडेंट खुद रह के भी आपने तीन बुक लिखी है, इन सब के टाइम कैसे मिल पाता है आपको?
एक्चुअली टाइम तो सबके पास उतना ही रहता है, पर जो हमारी लगन होती है ना, वो हमारी प्रायोरिटी डिसाइड कर देती है कि अपने सोने के समय में थोड़ा परिवर्तन कर लें, जल्दी उठ जाएं या लेट सो जाएं, या दोपहर में जो फ्री टाइम मिलता है, हाउसवाइफ भी हूँ मैं एक तरह से, बच्चे भी हैं दो, तो घर भी देखना होता है, तो पार्ट टाइम ये पार्ट टाइम वो, ऐसा चलता रहता है। तो मैं उस समय जो उपयोग मेरा पर्सनल टाइम है उसको मैं ऐसे उपयोग कर लेती हूँ क्रिएटिव काम में थोड़ा सा।
बहुत खूब, ठीक है।
आप उपासिका के साथ साथ जैन वहाँ पर डायरेक्टर भी हैं, बताएंगे उसके बारे में।
मैं कोठारी ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन ट्यूशन की डायरेक्ट मैनेजर हूँ और मैंने भी जैन दर्शन में एमए किया है, सोशोलॉजी में एमए किया है। हम लोग गुरु के काम में अणुव्रत कार्यक्रम जो चलता है अणु विभाग के द्वारा, उसकी सेंट्रल जोन की प्रभारी हूँ। जैन विश्व भारती लाडनू में जो स्थित है यूनिवर्सिटी, उसकी समण संस्कृत संस्कृति संकाय एक कार्यक्रम चलता है, उसमें जैन विद्या की परीक्षाएं होती है, उसकी मैं मध्य प्रदेश प्रभारी हूँ। और ये सब गुरु की कृपा है जो भी हम कर पा रहे हैं। एक जीव लाइफ साइंस का एक कार्यक्रम हमारे द्वारा चलाया जा रहा है इंदौर में और पूरे झाबुआ ज़िले में, जो आचार्य महाप्रज्ञ जी द्वारा कृत है, उस कार्यक्रम को भी झाबुआ क्षेत्र में कोठारी ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन के द्वारा चलाया जा रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो दर्शकों, ये जो श्री जैन श्वेतांबर तेरापंथी सभा durg वाला जो तेरापंथ युवक परिषद तेरापंथ महिला मंडल के तत्वावधान में जो कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है पर्युषण महापर्व पर, उपासिकाएं बहनें हम हमसे अपना अनुभव साझा की। अनेकों प्रतिभाओं की, अनेकों योग्यताओं की धनी दोनों बहनों ने अध्यात्म को लेकर जो हमसे चर्चा की है, वो सबसे बड़ा एक अहम पहलू है कि अध्यात्म के ज़रिए ही अपने जीवन को सुदृढ़ बनाया जा सकता है, अपनी लाइफ स्टाइल को चेंज करके, अध्यात्म को अपने ऊपर आत्मसात करके अपनी ज़िंदगी को अच्छा बनाया जा सकता है, खुशहाल बनाया जा सकता है, हिंसा से दूर रहा जा सकता है। तो इन्हीं बात के साथ मैं अपनी बातों को विराम देती हूँ। नमस्कार।